कारंजा तहसील कार्यालय की लिपिक की गैर जिम्मेदारा रवैये से विद्यार्थी और उनके पालक परेशान हैं। इन दिनों तहसील कार्यालय में स्कूल कॉलेज से जुड़े प्रमाण पत्र के लिए महीने लग रहे हैं। नागरिकों का आरोप है कि बेवजह केसेस पेंडिंग में रखकर गांधी जी के दर्शन कराए बगैर प्रमाण पत्र पास नहीं होता।
एक दिन में दिए जाने वाले स्कूल कॉलेज से जुड़े प्रमाण पत्रों को जानबूझकर महीने लगाए जाते हैं। दूसरी ओर इस सभी प्रकार को वरिष्ठों से बढ़ावा दिए जाने की बात सूत्रों से पता चली है, जिसमें आधा हम आधा तुम ऐसा हिसाब होने की सूत्रों से जानकारी दी। आए दिन स्कूल कॉलेज से जुड़े प्रमाण पत्र का भार एक ही लिपिक पर है, जिस कारण वह अपनी मनमानी करता है। कुछ दिन पहले ये काम अलग-अलग लिपिक देखा करते थे, जिस कारण जनता को परेशान न होते हुए आसानी से स्कूल कॉलेज से जुड़े प्रमाण पत्र मिल जाते थे। लेकिन अब एक ही आदमी पर पूरी जिम्मेदारी सौंपने पर उसकी मनमानी बढ़ गई है। इसको आपस में वरिष्ठों द्वारा बढ़ावा होने की सूत्रों से पता चला है। दूसरी ओर कारंजा तहसील का प्रभारी चार्ज नायब तहसीलदार राउत के हवाले है, लेकिन नाम के निवासी तहसीलदार सालवी ही तहसील चलाने की गपशप तहसील कार्यालय में है। यहाँ के नियमित तहसीलदार सचिन कुमावत इनका तबादला आश्रित तहसील में हुआ है, लेकिन उनको भी यहाँ का मोहन नहीं छूट रहा है। वह भी यहाँ आकर लुटबुट करते रहने की चर्चा ऑफिस में है। वो यह मोह क्यों नहीं छोड़ दे रहे, यह भी चर्चा का विषय है। आखिर घी में डूबी भैंस हाथ से छूटने का दर्द जो है, जिसके चलते कारंजा से महज 30 किलोमीटर आष्टी अपना तबादला लेकर कारंजा तहसील में 4 साल से गांठ मारकर जो हासिल किया है वह कंट्रोल रखना चाहते हैं। ऐसा हाल बिहार फिलहाल तहसील कार्यालय का है, जो नियमित रूप से आने वाले तहसीलदार ही जगह पर ला सकते हैं। BCN news के लिए कारंजा घाड़गे से रुपेश मस्के की रिपोर्ट।